नमस्कार है मेरे प्यारे बच्चों, Gyansindhu coaching classes में आप सभी लोग जुड़ चुके हैं अरुणेश कुमार के साथ। और मैथिलीशरण गुप्त का हम पढ़ाएंगे आज Sahityik parichay। रचनाएं जैसा बताएंगे सेम ऐसा ही लिख के आना है आपको, न कम न ज्यादा, क्योंकि पूरे पांच नंबर पाने के लिए थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी ना भाई। पांच नंबर का सवाल है, पांच नंबर की बात है, कोई यूं ही नहीं दे देगा आपको, है ना। एडिट जी हैं, प्रिया जी हैं, लल्लन मिश्रा जी हैं, चैतन्य मिश्रा वैसे मेरा नाम है, हाँ जी बिल्कुल, प्रिया कुशवाहा, अभिषेक कुमार निषाद जी हैं, अर्चू जी हैं। चलो भाई समझो, समझिए भाई साहब समझिए। सबसे पहले छोटा सा आप जीवन परिचय डालेंगे और इससे पहले आप बनाएंगे फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट बनाएंगे। फ्लो चार्ट में संक्षिप्त जीवन परिचय आपको लिखना होगा, ठीक। संक्षिप्त आप जानते हैं, आपकी बुक में एक कॉलम में एक आयत में दिया होगा, वही लिखना है। नाम, पिता का नाम, जन्म, मृत्यु, स्थान साहित्य में और भाषा शैली, इतना ही लिखना होता है, कोई विशेष वो नहीं होता है, ठीक है। अब यहां देखो, सबसे पहले हेडिंग डालोगे आप जीवन परिचय की। श्री मैथिलीशरण गुप्त जी का जन्म कहाँ हुआ था? चिरगांव झांसी में हुआ था। कहाँ हुआ था? चिरगांव झांसी में हुआ था। शायद आपको समझ में आया होगा कहाँ हुआ था, चिरगांव झांसी में हुआ था, ठीक है। कहाँ हुआ था? चिरगांव झांसी में हुआ था। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। चिरगांव झांसी ध्यान रखना। किसका? मैथिलीशरण गुप्त का। समय क्या था? समय था अठारह सौ छियासी ईस्वी। क्या था? अठारह सौ छियासी याद रखना। चिरगांव झांसी याद रखना, ठीक है। किसका? मैथिलीशरण गुप्त याद रखना। अठारह सौ छियासी चिरगांव झांसी में मैथिलीशरण गुप्त का जन्म होता है। पिता का नाम सेठ रामचरण गुप्त था और हिंदी साहित्य से बड़ा लगाव था। जिसका बाप हिंदी साहित्य से लगाव करेगा उसका बेटा वास्तविक रूप से कर ही लेगा। तो पिताश्री जो थे सेठ रामचरण गुप्त, इनको हिंदी भाषा से विशेष प्रेम था। अठारह सौ छियासी चिरगांव झांसी, मैथिलीशरण गुप्त समझ में आया, रामचरण गुप्त समझ में आया। वल्द मैथिलीशरण गुप्त वल्द रामचरण गुप्त अर्थात सनाफ रामचरण गुप्त, ठीक। हिंदी साहित्य से प्रेम किसे था? रामचरण को। तो गुप्त जी को भी बड़ा प्रेम था। गुप्त जी की शिक्षा दीक्षा घर पर ही संपन्न हुई। एक्चुअली होता क्या था पुराने जमाने में, ये का होता था कि लड़कों को स्कूल नहीं भेजते थे, लड़कियों को स्कूल नहीं। अरे महादेवी वर्मा थी, महादेवी वर्मा घर ही पे पढ़ा ली गई।
तमाम मास्टर लगा दिए गए। ऐसा होता था कि अधिकांशतः माँ बाबूजी और ट्यूशन वगैरह इसे पढ़ते थे। बच्चा जब चार पांच क्लास में आगे चार पांच क्लास पढ़नी होती थी तब वो स्कूल जाता था। शुरुआती शिक्षा घर पे ही होती थी, घर को ही पाठशाला बना दिया जाता था। मेरी पहली किताब लाई जाती थी, आ आ ई ई पढ़ाया जाता था। तो ऐसा होता था सारे लेखकों के साथ। और भाई साहब ये अगर आप लिख देंगे ना इनकी शिक्षा दीक्षा घर ही पे हुई, उर्दू संस्कृत भाषा का अच्छा ज्ञान था, हिंदी अंग्रेजी उर्दू फारसी का अच्छा ज्ञान था, उस समय में ये भाषाएं चलती थी, ज्ञान होता था, सबको लगभग होता था, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। घर के साहित्यिक वातावरण के कारण इनमें काव्य के प्रति अभिरुचि जागृत हुई। 12 दिसंबर सन 1964 ईस्वी में गुप्त जी का देहावसान हो गया। इतना पॉइंट आपको जीवन परिचय में जरूर इन्वॉल्व करना है। 1964 में मृत्यु, कब? 12 दिसंबर 1964। गुप्त जी का देहावसान आज भी नहीं हुआ है, उनका केवल नश्वर शरीर मरा है, उनकी अमर कृतियां आज भी भारत भारती जैसी हमारे आसपास भटकती हैं और हमेशा हमारे आसपास रहेंगी। बस शरीर नहीं रहा लेकिन इनकी कृतियां जरूर रहेंगी। तो इतनी बात आपको समझ में आई। 12 दिसंबर 1964 को देहावसान, 1886 में जन्म, रामचरण गुप्त पिता थे, चिरगांव जिला झांसी में इनका जन्म हुआ था। मैथिलीशरण गुप्त साहित्यिक प्रतिभा के धनी थे, एक बड़े कवि के रूप में हमारे सामने आए, द्विवेदी युग के बहुत ही प्रसिद्ध कवि थे। तो इतनी बातें आप क्लियर कर लेंगे यहाँ पर। फिर अगले पेज पे चलेंगे, साहित्यिक परिचय हेडिंग डालेंगे, जिससे आपको पांच नंबर मिलते हैं, पांच बटे पांच लेने हैं तो मेरे पास आओ, ठीक है। मैथिलीशरण गुप्त आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के संपर्क में आने के पश्चात उनकी प्रेरणा से काव्य रचना करके इन्होंने हिंदी काव्य की धारा को समृद्ध किया। इन्होंने लिखा था एक बात कि करते तुलसीदास भी कैसे मानस नाद, करते तुलसीदास भी कैसे मानस नाद, और महावीर का यदि उन्हें मिलता नहीं प्रसाद रे भैया। महावीर का यदि उन्हें मिलता नहीं प्रसाद तो कैसे तुलसीदास जी मानसनाथ करते। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी जो थे ये मैथिलीशरण गुप्त के गुरु थे। तो इनके संपर्क में जब आए तो मैथिलीशरण गुप्त जी ने महावीर प्रसाद द्विवेदी जो कि साहित्य, जो कि सरस्वती पत्रिका के संपादक थे, इनकी रचनाओं को वापस कर दिया क्योंकि मैथिलीशरण गुप्त जो थे वो ब्रजभाषा में लिखते थे। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कहा बेटा ऐसा है, आप खड़ी बोली में लिखो, ब्रजभाषा के हम नहीं छापेंगे सरस्वती में। तो उन्हीं की प्रेरणा से मैथिलीशरण गुप्त जी ने खड़ी बोली में काव्य रचनाएं की। सबसे पहले उर्मिला विषयक उदासीनता, कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता पर लेख एक छपा था, तो उसी को आधार बनाकर इन्होंने उर्मिला को केंद्र में रख करके साकेत लिख डाला था, तो साकेत इनकी प्रकाशित हुई थी। तो यहां समझो कि मैथिलीशरण गुप्त जी जब महावीर प्रसाद द्विवेदी के संपर्क में आए तो उनकी प्रेरणा से काव्य रचना करके इन्होंने हिंदी काव्यधारा को बहुत समृद्ध किया। इनकी कविता में राष्ट्रभक्ति एवं राष्ट्र प्रेम का स्वर प्रमुख रूप से मुखरित हुआ है। इसी कारण हिंदी साहित्य के तत्कालीन विद्वानों में इनको राष्ट्रकवि कहा जाता था। क्या कहा जाता था? राष्ट्रकवि की उपाधि से विभूषित किया गया। ठीक है, गुप्त जी यानी मैथिलीशरण गुप्त जी ने आधुनिक युग के श्रेष्ठ कवियों में से एक समझे जाते हैं। द्विवेदी युग के सर्वश्रेष्ठ कवि अगर कोई हैं तो वो मैथिलीशरण गुप्त हैं। इनकी प्रारंभिक रचनाएं कलकत्ता यानी कोलकाता से जो प्रकाशित होने वाली पत्रिका थी वैश्योपकारक, वैश्योपकारक एक पत्रिका थी, कलकत्ता से प्रकाशित होती थी, तो उसी में इनकी रचनाएं प्रकाशित होती थी। आचार्य द्विवेदी यानी महावीर द्विवेदी के संपर्क होने के कारण इसके बाद मैथिलीशरण गुप्त की रचनाएं सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित होने लगी। शुरुआत में वैश्योपकारक नाम की पत्रिका में प्रकाशित होती थी। इनकी प्रथम पुस्तक जो है वो रंग में भंग है। क्या है? प्रथम पुस्तक रंग में भंग है। इसका प्रकाशन सन 1909 ईस्वी में हुआ था, किंतु इन्हें ख्याति सन 1912 ईस्वी में प्रकाशित पुस्तक भारत भारती से मिली। रंग में भंग से मजा नहीं आया था। रंग में भंग के बाद जब भारत भारती प्रकाशित होती है 1912 में, रंग में भंग तो 1909 में प्रकाशित हुई थी, तो पहली पुस्तक यही मानी जानी चाहिए। और भारत भारती के पश्चात ही इनको ख्याति मिलनी, प्रसिद्धि इनको किससे मिली? भारत भारती से मिली। भारत भारती 1912, 1912 से, ठीक है। इसी पुस्तक से इन्हें राष्ट्रकवि की उपाधि दी गई। विख्यात किया गया इनको किसके? राष्ट्रकवि के नाम से ये विख्यात हो गए। किसके कारण? इसी के कारण, ठीक है। भारत भारती गुप्त जी प्रमुख रूप से प्रबंध काव्य की रचना में सिद्धहस्त थे, यानी उन्होंने प्रबंध काव्य बहुत लिखे। प्रबंध काव्य एक विस्तृत काव्य होता है। द्विवेदी युग के सबसे अधिक लोकप्रिय कवि माने जाते हैं कौन? कौन माने जाते हैं? मैथिलीशरण गुप्त जी, ठीक है। अब आते हैं हम रचनाओं की तरफ। रचनाएं आप कृतियां हेडिंग डालेंगे और आगे लिखेंगे।
गुप्त जी की रचनाएं दो प्रकार की हैं। एक तो है कैसी मौलिक रचनाएं। अच्छा, मौलिक रचनाएं कौन सी होती हैं? मौलिक रचनाएं वह रचनाएं होती हैं जिनको कवि खुद से लिखता है, और अनुदित वह रचनाएं होती हैं जिनका किसी अन्य भाषा से अनुवाद कवि करता है। मान लो कोई रचना संस्कृत में श्लोक लिखें, उन श्लोकों को हिंदी में कविता बना दिया जाए तो वह अनुदित हो गई। तो एक तो भारत भारती इनकी मौलिक रचना थी, इसमें देश के प्रति गर्व और गौरव की भावनाओं पर आधारित कविताएं हैं। इसी रचना के कारण वे राष्ट्रकवि के रूप में विख्यात हुए थे। और ये रही आपकी भारत भारती, और भारत भारती 1912 में प्रकाशित होती है, रंग में भंग 1909 में प्रकाशित होती है। ध्यान रखना, इसका सन पूछा जा सकता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में। हमारा Sahityik parichay पढ़ाने का तात्पर्य ये नहीं है कि हम आपको क्या करेंगे, केवल पढ़ा के चले जाएंगे। यहां से आपके जो ऑब्जेक्टिव बनने हैं दादा, वो भी तो आपके सही हों। मतलब ये है कि आपको जीवन परिचय, Sahityik parichay पढ़ना है और इसके साथ आपको एक बड़ा काम इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन निकालना है, है ना। तो ये ये काम आप करना है। तो मैथिलीशरण गुप्त की जो भारत भारती है, ये भारत भारती मेरे पास कहीं थी, अभी इस समय नहीं है, वरना मैं दिखा देता आपको, अभी दिखाई नहीं पड़ रही है, नहीं तो भारत भारती आपको सुनाते। ठीक है, तो ये भारत भारती 1912 में प्रकाशित होती है और इसी के कारण राष्ट्र प्रेम से संबंधित एक कृति है और इसी के कारण मैथिलीशरण गुप्त राष्ट्रकवि कहलाते हैं। पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक होगी, वहां से अपडेट कर देंगे तो डाउनलोड कर देना, ठीक है। यशोधरा, इसके बाद एक कृति है इनकी यशोधरा। साकेत पहले पढ़ो, साकेत रामचरितमानस के पश्चात हिंदी में अगर राम काव्य का दूसरा स्तंभ कोई है तो मैथिलीशरण गुप्त हैं, तुलसीदास के बाद। तो इनका रचित ग्रंथ साकेत है। साकेत हमने आपसे कहा कि साकेत में उर्मिला उर्मिला के उर्मिला और लक्ष्मण के प्रेम को दर्शाया गया है, उर्मिला को केंद्र में रखा गया है, वहां पर राम केंद्र में नहीं है। और इसके बाद यशोधरा आता है। यशोधरा इस, इसमें उपेक्षित यशोधरा के चरित्र को काव्य का आधार बनाया गया है। यशोधरा की पंक्तियां हैं कि अबला जीवन है तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में पानी। यशोधरा की पंक्तियां हैं। यशोधरा आप जानते हैं गौतम बुद्ध की पत्नी थी और यशोधरा, साकेत और भारत भारती आपके सामने है, तीन मौलिक रचनाएं। फिर यहां पर देखिएगा तमाम अन्य प्रमुख रचनाएं इनकी देखिएगा, अनुदित रचनाएं पहले देख लो। अन्य इनकी हैं जयद्रथ वध है, झंकार है, सिद्धराज है, कुणाल गीत है, अनग है, पंचवटी है, द्वापर है, नहुष है, पृथ्वी पुत्र है, प्रदक्षिणा है इत्यादि, ठीक है। और प्लासी का युद्ध, मेघनाद वध, वृत्त संहार। ये मेघनाद वध बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये देखिएगा। मेघनाद वध इंपॉर्टेंट इसलिए है चूंकि ये एक अनुदित है और ये कई बार पूछी गई है आपके एग्जाम में, ठीक है। जय भारत यहां पर देखो एक है, जय भारत है, ठीक, और यहां पर जयद्रथ वध है। ये कि पुस्तकों के फोटो देख के याद रखिएगा। तो जयद्रथ वध, झंकार, सिद्धराज, कुणाल गीत, अनक, पंचवटी, द्वापर, ठीक, ये ऐसे याद रखिएगा, इतनी है। अब आपको हम एक ट्रिक बता देते हैं, ठीक है। रंज भा सा यज, रंज भाषा यज, ऐसे याद रखिएगा। रंग में भंग, जयद्रथ वध, भारत भारती, साकेत, यशोधरा और जयद्रथ वध। फिर इतनी इतना ट्रिक बना लिया, रंज भाषा यज, रंग में भंग, जयद्रथ वध, भाषा भारत भारती, साकेत और यशोधरा और जासे जयद्रथ वध। फिर आता है झंकार सिद्धवा, सिद्धराज द्वापर, झंकार सिद्धराज और द्वापर, ठीक है। तो झंकार जयशंकर प्रसाद की भी है, प्रेम पथिक झरना आसूल, अच्छा वो झंकार उनकी नहीं है, उनकी नहीं है, उनकी नहीं है, सॉरी सॉरी, झरना है उनकी, ठीक है। तो यहां पर याद रखना, इनकी ट्रिक आप बना लो, मैंने जो आपको बताई है, क्या बताई है, भा रंज, रंज भाषा यज, या रंज भाषा जय भी लिख सकते हो, रंग में भंग, जयद्रथवध, भारत भारती, साकेत और यशोधरा और जयद्रथवध, ठीक है। तो इस तरह इनकी रचनाओं की ट्रिक बना करके याद कर लीजिएगा, बहुत आती हैं। मिलते हैं हम आपको अगले सेशन में इन्हीं का लिखा हुआ कैकेयी का अनुताप लेकर के। तब तक के लिए नमस्कार, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, तंदुरुस्त रहिए और आराम से पढ़ाई करते रहिए। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लग गया हो तो सब्सक्राइब तो आप कर।